नमस्कार, this is G S Tripathi, welcome to the Bharat Stance. Bharat ये प्लान कर रहा है कि आने वाले समय में भारत एविएशन सेक्टर का ग्लोबल लीडर बने। भारत सरकार के इस मिशन को एग्जीक्यूट करने में AIR INDIA का सबसे बड़ा योगदान रहने वाला है। लेकिन भारत सरकार या फिर AIR INDIA इसके लिए क्या करने वाले हैं, इसे जानने से पहले ये जान लेते हैं कि प्रेजेंट टाइम में भारत का एविएशन सेक्टर ग्लोबली कहाँ स्टैंड करता है। दुनिया के एविएशन मार्केट में न्यू पैसेंजर्स ऐड करने के अनुसार भारत चाइना और यूएसए के बाद तीसरे नंबर पर आता है, क्योंकि 322 मिलियन नए पैसेंजर्स के साथ कुल 442 मिलियन ऐसे पैसेंजर्स हैं जो भारत में बाई प्लेन ट्रेवल करना पसंद करते हैं। फिर अगर हम बिजिएस्ट एयरपोर्ट के टर्म में बात करें तो न्यू दिल्ली का आईजीआई एयरपोर्ट आपको इस लिस्ट में बारहवें नंबर पर मिलेगा, जिससे हमें ये पता चलता है कि भारत के एविएशन सेक्टर में डिमांड बहुत है। भारत सरकार के डेटा के अनुसार भारत विश्व का फास्टेस्ट ग्रोइंग एविएशन मार्केट है, क्योंकि 2027 तक 40 करोड़ ऐसे नए पैसेंजर्स होंगे जो बाई एयर ट्रेवल कर रहे होंगे। लेकिन क्या इस पैसेंजर ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए हम तैयार हैं? अभी आपके सामने नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स के टर्म में विश्व की टॉप 10 कंट्रीज की एक लिस्ट है। भारत को ढूंढ रहे हैं? मत ढूंढिए, क्योंकि हम टॉप 10 तो क्या टॉप 20 में भी नहीं आते हैं, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में भारत के पास total number of operational airports 148 हैं। ये भारत का एयरपोर्ट मैप है। फिर अगर हम किसी देश के पास कितने कॉमर्शियल प्लेन्स हैं इस एस्पेक्ट में बात करें तो भारत 650 एयरलाइंस के साथ विश्व में 11वें नंबर पर आता है। इन सभी डेटा को देखकर आपको ये बात अच्छी तरह समझ आ रही होगी कि भारत के पास उतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है जितना कि हमारी जरूरत है। इसी गैप को फुलफिल करने के लिए भारत सरकार ने ये प्लान किया है कि आने वाले दो वर्षों में वो 12 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगी। इसमें भारत सरकार ये चाहती है कि 2025 तक भारत के सभी 148 ऑपरेशनल एयरपोर्ट्स को बढ़ाकर 220 किया जाए। इसके अंडर नए टर्मिनल्स बनाए जाएंगे, एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज को रिनोवेट किया जाएगा, जिसमें कॉलोनियल टाइम्स के पुराने मिलिट्री एयरफील्ड्स भी शामिल हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बताऊं तो अभी 8 अप्रैल को ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई के एयरपोर्ट के नए टर्मिनल का इनॉग्रेशन किया है। भारत के एविएशन सेक्टर को बूस्ट देने के लिए ही भारत सरकार 2016 में नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी लेकर आई थी, जिसके अंतर्गत रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम को लाया गया था, जिसे उड़ान यानी उड़े देश का आम नागरिक कहा जाता है। इस उड़ान स्कीम का टारगेट ये था कि 2024 तक देश में 100 एयरपोर्ट्स को डेवलप किया जाए, जिससे रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिले। इसमें से अब तक 74 एयरपोर्ट्स बन चुके हैं। इसी उड़ान स्कीम को एक्सटेंड करके कृषि उड़ान 2.0 बना दिया गया था, जिसे एयरपोर्ट्स के थ्रू एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। गवर्नमेंट ने 2016 में इसके लिए प्रायोरिटी सिटीज की एक लिस्ट दी थी, जिन्हें रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम में प्राथमिकता दी जाएगी। ये उसी का मैप है। इसके अलावा भारत सरकार ने 2020 में 21 नए ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट्स बनाने का भी टारगेट रखा था, जिनमें से अब तक छह ऑपरेशनल हो चुके हैं। इनमें से जो अभी हाल ही में इनॉग्रेट हुए हैं उनके बारे में अगर मैं बताऊं तो कर्नाटका का शिवमोगा एयरपोर्ट है, जो 450 करोड़ की लागत से बनकर अभी जल्दी ही पब्लिक यूज के लिए ओपन किया गया है। Such a lovely design it has. Passenger handling capacity के टर्म्स में भी ये काफ़ी अच्छा एयरपोर्ट है, क्योंकि ये 300 पैसेंजर्स पर आवर तक के ट्रैफिक को हैंडल कर सकता है। इसके कुछ दिन पहले गोवा का इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी इनॉग्रेट हुआ था, जिसका नाम भारत के भूतपूर्व डिफेंस मिनिस्टर मनोहर पर्रिकर जी के नाम पर रखा गया है। गोवा में इस एयरपोर्ट की बहुत आवश्यकता थी, क्योंकि गोवा में नेशनल और इंटरनेशनल सभी प्रकार के टूरिस्ट आते हैं और यहाँ का पुराना एयरपोर्ट इतने ट्रैफिक को हैंडल कर पाने में सक्षम नहीं था। इस एयरपोर्ट के इंटीरियर्स बहुत अट्रैक्टिव हैं। फिर अगर हम north eastern state Arunachal Pradesh की बात करें तो तिब्बत से इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करने की वजह से इसकी इंपॉर्टेंस सिक्योरिटी कंसर्न्स को बढ़ा देती है। लेकिन अरुणाचल प्रदेश को अब जाकर इसका पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट मिला है। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर का ये एयरपोर्ट डोनी पोलो एयरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा। पहले इसका नाम होलोंगी एयरपोर्ट था। डोनी पोलो एयरपोर्ट के साथ ही नॉर्थ ईस्ट में अब कुल मिलाकर 16 एयरपोर्ट हो गए हैं। इस एयरपोर्ट का नाम डोनी पोलो ऐसे ही नहीं रखा गया है। डोनी पोलो अरुणाचल प्रदेश का एक लोकल रिलीजन है, जिसमें डोनी का मतलब सूर्य और पोलो का मतलब चंद्रमा होता है। ये सभी लोग तानी भाषा बोलते हैं, जो अरुणाचल प्रदेश, असम, तिब्बत और बर्मा तक फैला हुआ है। ये डोनी पोलो धर्म के लोगों का फ्लैग है, जिसे आप अरुणाचल प्रदेश के घरों पर लगा हुआ देख सकते हैं। यही तो प्रॉब्लम है हमारी कि हम अपने ही देश के कल्चर को नहीं जानते, क्योंकि हमें कभी पढ़ाया ही नहीं गया। इन्हीं एयरपोर्ट डेवलपमेंट के क्रम में उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में भी एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट को पब्लिक यूज के लिए ओपन किया गया है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि कुशीनगर में ऐसा क्या है जो यहाँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की जरूरत पड़ गई, तो मैं आपको बता दूं कुशीनगर ही वो स्थान है जहां गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण लिया था। इसीलिए यहाँ भगवान बुद्ध की 6.1 मीटर ऊंची मूर्ति लेटी हुई मुद्रा में रखी है। इस मंदिर को बौद्ध धर्म के सबसे पवित्र मंदिरों में से एक माना जाता है, जहां हमेशा बुद्धिस्ट अनुयायियों का आना जाना लगा रहता है, फिर वो चाहे इतिहास में हुएन सांग हो या फिर फाहियान। सिर्फ पास्ट में ही नहीं बुद्धिस्ट अनुयायी यहाँ आते रहे हैं। अभी जिसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, वो थाईलैंड की प्रिंसेस हैं। इसीलिए ये बात तो बिल्कुल साफ है कि टूरिज्म के लिए एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, स्पेशली अगर आप इंटरनेशनल टूरिस्ट को अट्रैक्ट करना चाहते हैं। इन एयरपोर्ट्स के अलावा कुछ अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, जैसे कि अयोध्या का इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसका काम काफ़ी तेजी से चल रहा है और ऐसी उम्मीद है कि 2024 तक कंप्लीट हो जाएगा। इसके अतिरिक्त नोएडा में बन रहा नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होने वाला है, जिसे जेवर एयरपोर्ट भी कहा जाता है। इस एयरपोर्ट को स्विट्जरलैंड का जूरिक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना रहा है, जो कि 2024 में ऑपरेशनल हो जाएगा।
इस एयरपोर्ट को बनाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि दिल्ली का आईजीआई एयरपोर्ट ओवर क्राउडेड हो चुका है। इसको अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा ट्रैफिक को हैंडल करना पड़ता है, जिसका सीधा असर इसके ऑपरेशंस पर पड़ता है। इससे आप भारत में एविएशन सेक्टर के डिमांड को समझ सकते हैं। चलिए हमने एयरपोर्ट्स तो बना दिए, लेकिन इन पर उड़ने के लिए प्लेन्स भी तो होने चाहिए। सभी एयरलाइंस को मिलाकर भारत के पास इस समय अप्रॉक्सीमेटली 700 एयरक्राफ्ट्स हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है क्योंकि डिमांड इससे कहीं ज़्यादा है। इसी गैप को फुलफिल करने के लिए भारत की एयरलाइंस के एक्सेप्शनल प्लान्स हैं। भारतीय एयरलाइंस ने कुल मिलाकर 1200 से ज़्यादा के प्लेन्स के ऑर्डर दे रखे हैं, जो कि आने वाले वर्षों में भारत को मिलने वाले हैं। अगर इन ऑर्डर्स को डिटेल में बात करें तो भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो ने अकेले ही अप्रॉक्सीमेटली 500 प्लेन्स के ऑर्डर दिए हैं। गो फर्स्ट ने 72 एयरक्राफ्ट्स और विस्तारा ने 17 एयरक्राफ्ट्स के ऑर्डर दिए हैं। इसके साथ ही भारत की सबसे यंगेस्ट एयरलाइन अकासा एयर ने 56 प्लेन्स के ऑर्डर दिए हैं। इसके अतिरिक्त स्पाइस जेट के ऑर्डर भी अभी पेंडिंग हैं। वहीं एविएशन सेक्टर में भारत को ग्लोबल लीडर बनाने की तैयारी टाटा ग्रुप ने बहुत पहले ही कर दी थी, जब टाटा ग्रुप ने 18,000 करोड़ रुपए, जो कि नियरली 2.4 बिलियन डॉलर होता है, में भारत सरकार से AIR INDIA को खरीद लिया था। तब रतन टाटा जी ने जेआरडी टाटा की इस इमेज के साथ ट्वीट करते हुए कहा था, वेलकम बैक AIR INDIA. उन्होंने वेलकम बैक इसीलिए कहा था क्योंकि 1932 में जेआरडी टाटा ने ही AIR INDIA की स्थापना की थी। उस समय के AIR INDIA की ये एक विंटेज फोटो है। आज़ादी के बाद 1953 में भारत सरकार ने AIR INDIA का एक्विजिशन कर लिया था, जिसका परिणाम ये हुआ कि समय के साथ साथ AIR INDIA घाटे में जाती रही। और जब टाटा ग्रुप ने AIR INDIA को खरीदा था, उस समय AIR INDIA 9.5 बिलियन डॉलर के घाटे में चल रही थी। रतन टाटा जी के लिए AIR INDIA को वापस खरीदना कितना इंपॉर्टेंस रखता है, इसे आप जब टाटा AIR INDIA ने अपनी पहली फ्लाइट ली थी तब उनके द्वारा दिए गए इस मैसेज से जान सकते हैं।
The Tata Group welcomes Air India's new customers and is excited to work together to make Air India the airline of choice in terms of passenger comfort and service.
Tata group AIR INDIA को दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइन बनाना चाहता है, इसीलिए उन्होंने टाटा ग्रुप द्वारा उन विस्तारा एयरलाइंस और एयर एशिया को AIR INDIA में मर्ज कर दिया है। अपने इसी विजन को पूरा करने के लिए AIR INDIA ने दुनिया की सबसे बड़ी एयरक्राफ्ट डील की है। 100 बिलियन डॉलर के इस मेगा डील में AIR INDIA ने 470 प्लेन्स एक साथ खरीदा है, जिसमें से 250 प्लेन्स फ्रांस की कंपनी एयरबस से और बचे हुए 220 प्लेन्स अमेरिका की कंपनी बोइंग से खरीदे हैं। इसके अतिरिक्त और 370 प्लेन्स को भी खरीदने का फ्यूचर में प्लान है, जो कि भारत के टोटल एयरक्राफ्ट ऑर्डर को लगभग 1400 के पार पहुंचा देगा, जिसके बाद भारत के पैसेंजर प्लेन्स फ्लीट का टोटल नंबर अमेरिका और चाइना के बाद वर्ल्ड में तीसरा हो जाएगा। AIR INDIA न सिर्फ डोमेस्टिक एविएशन मार्केट का लीडर बनना चाहता है, बल्कि इंटरनेशनल एविएशन मार्केट में भी अपनी डोमिनेंस क्रिएट करना चाहता है।
इसीलिए AIR INDIA के इस 470 एयरक्राफ्ट की डील में 70 एयरक्राफ्ट वाइड बॉडी और बाकी 400 प्लेन्स नैरो बॉडी के हैं। नैरो बॉडी एयरक्राफ्ट में एयरक्राफ्ट के दोनों साइड में सीट्स होती हैं और बीच में एक गैलरी होती है। ऐसे एयरक्राफ्ट जनरली सिंगल इंजन के होते हैं, इसीलिए इनको छोटी दूरी के लिए यूज किया जाता है, जबकि वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट में तीन लाइन में सीट्स होती हैं, जिनमें दो गैलरी क्रिएट हो जाती है। ऐसे प्लेन्स में दो इंजन होते हैं और ये ज़्यादा फ्यूल कैरी कर सकते हैं, जिससे ये भारत से अमेरिका तक नॉन स्टॉप फ्लाई कर सकते हैं। ऑब्वियसली इनकी पैसेंजर कैरिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है। AIR INDIA का ये मेगा डील भारत के एविएशन सेक्टर में वर्ल्ड लीडर बनने के लिए एक मेजर स्टेप होगा और इससे भारत के made in India make forward के विजन को भी बढ़ावा मिलेगा, जो कि भारत को 2024 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनने में हेल्प करेगा। AIR INDIA के इस मेगा डील से एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि भारत के एविएशन सेक्टर में वर्ल्ड लीडर बनने का मार्गदर्शन AIR INDIA ही करेगा। यहीं पे इस वीडियो को समाप्त करेंगे, लेकिन जाने से पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछूंगा। Who is the present CEO of Air India? आपके ऑप्शंस हैं N Chandrasekaran, Ratan Tata, Rajesh Gopinathan, Campbell Wilson या फिर Cyrus Mistry. Feel free to comment, keep watching for more such videos.